हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? Welcome to the important question series of Sainik Navodaya and RMS. AISSEE 2018 का ये सवाल है, ठीक है। इसको अपन नंबर सिस्टम का क्वेश्चन है। इसको सॉल्व करने से पहले मैं आपको बता दूं, फौजी बैच लॉन्च हो चुका है। फौजी बैच में मैंने और shresth sir ने अपना पूरा एक्सपीरियंस यहाँ पर डाल दिया है। हर बच्चों से मिल करके बात करके उनकी हर एक छोटी छोटी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करी है। और ये बैच Sainik School और RMS स्कूल के बच्चों के लिए है, जिसमें रिकॉर्डेड भी होगा, लाइव भी होगा और हम आपका पीछा नहीं छोड़ने वाले हैं। जिसमें हम आपको मॉड्यूल देंगे, टेस्ट सीरीज देंगे, आपका मंथली टेस्ट भी होगा पीरियोडिक चैप्टर वाइज, और फिर आपका पूरा लास्ट में सैंपल पेपर भी होगा, टेस्ट होगा, तो सब कुछ होगा। तो इस फौजी बैच की कंप्लीट जानकारी के लिए आप वीडियो चेकआउट कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अगर आप हमसे ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप Telegram Group ज्वाइन हो सकते हैं, या अगर आपको इससे फौजी बैच में अगर कुछ भी डाउट है तो आप हमको कॉल कर सकते हैं nine triple one four one zero seven eight one पर। चलो सो क्वेश्चन पे आते हैं। Smallest five digit number that is divisible by 19। अब याद रखो, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो मैंने आपको बताया था नंबर सिस्टम में, मैंने आपको एकदम अच्छे से पढ़ाया था इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करना है। सबसे पहले फाइव डिजिट का सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, ठीक है, यही होगा one ten hundred thousand ten thousand ten thousand. पांच डिजिट का सबसे छोटा नंबर है, इससे छोटा हो ही नहीं सकता। इसमें एक और माइनस वन कर दो तो फोर डिजिट का हो जाएगा नाइन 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 नाइन, है कि नहीं? तो पांच डिजिट का सबसे छोटा नंबर है ये। बट अगर मैं इसको अब 19 से डिवाइड करूं तो कुछ रिमाइंडर आएगा, रिमाइंडर को मैं माइनस करूंगा तो ये इससे और छोटा हो जाएगा, है ना। तो अपन को उतना छोटा नहीं चाहिए, इसलिए मैंने हमेशा आपको क्या कहा था, इसमें जिस नंबर से डिवाइड करना है उसको ऐड कर दो। तो उसको ऐड कर दोगे तो कितना हो जाएगा, टेन थाउजेंड नाइनटीन। अब इसको 19 से डिवाइड करो, ये पूरा मेथड मैंने आपको बताया था, याद आ रहा है। अब इसको आप क्या करो, 19 से डिवाइड करो, ठीक है। क्यों? अब अगर मान लो कुछ रिमाइंडर बच गया, मतलब अगर उतना रिमाइंडर इसमें कम कर देंगे तो ये परफेक्टली डिविजिबल हो जाएगा। अभी नहीं है डिविजिबल, है कि नहीं? चलो तो करके देखते हैं। तो मान लो नाइनटीन फाइव जा, नाइनटीन फाइव जा आपका कितना हो जाएगा, नाइनटी फाइव, फाइव रिमाइंडर वन, फिर नाइनटीन आपका आ जाएगा टू जा, नाइन टू जा एटीन एट कैरी वन, टू जा थ्री थर्टी एट, ये आपका बच जाएगा थर्टीन और ये आ जाएगा नाइन, ठीक है। फिर आपका नाइनटीन हो जाएगा, नाइनटीन मेरे ख्याल से ट्वेंटी के आसपास है ना, तो ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड होता है, वन फोर्टी के आसपास सेवन टाइम्स, ठीक है। करके देख लेना, नहीं तो सिक्स से और सेवन से करके देख लेना, ठीक है। <clears throat> सिक्सटी थ्री का सिक्स कैरी सिक्स, सेवन से सेवन, थर्टीन, one thirty three, one thirty three, remainder कितना बच गया, छह। मतलब वन जीरो जीरो वन नाइन में अगर छह रिमाइंडर है, अगर इस छह को हटा दें तो ये पूरा नंबर नाइनटीन से एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाएगा। सोचो अगर ये छह कम होता तो वन थर्टी थ्री होता, one thirty three minus one thirty three zero, कोई रिमाइंडर नहीं आता। तो इसमें छह कम करना है तो वन जीरो जीरो वन नाइन 10019 में छह माइनस कर देंगे तो 10013 कोई ऑप्शन है? हाँ भैया, B is the correct option. तो ये याद रखो, नंबर सिस्टम में मैंने आपको बताया था, जब भी आपको बोले कि greatest four digit, greatest five digit या smallest four digit, five digit या थ्री डिजिट जो किसी एक नंबर से divisible है, तो इसमें करना यही है, सबसे छोटा नंबर लिए, ठीक है क्या, और सबसे छोटा नंबर में ऐड किए। अगर ग्रेटेस्ट नंबर बोला है तब आपको कुछ ऐड करने की जरूरत नहीं है, तब तो सिंपल डिवाइड करो और जो रिमाइंडर आएगा उसको माइनस कर दो। अगर आप ग्रेटेस्ट फाइव digit नंबर दिए उसमें कुछ कम करोगे तो फाइव डिजिट ही रहेगा। बात समझ में आ रही है ग्रेटेस्ट वाले में, तो इसलिए वहां पर प्रॉब्लम नहीं आती। प्रॉब्लम कब आती है? जब स्मॉलेस्ट बोला हो। जब कुछ भी स्मॉलेस्ट बोला हो तो पहले उसको ऐड कर लो जिस नंबर से डिवाइड करना है, फिर पूरा प्रोसेस को करो। डन, समझ में आ गया। नंबर सिस्टम का क्वेश्चन था AISSEE 2018 का, AISSEE 2018 का नंबर सिस्टम का क्वेश्चन मैंने ही आपको यहाँ पर सॉल्व करके दिखाया। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज लाइक करना। इस टाइप की जितनी भी आपकी ये जो सीरीज है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, इसके सारे क्वेश्चंस जरूर वॉच करना। जब भी आपको टाइम मिले ये सीरीज, ये प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट करना, ठीक है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सैनिक, Navodaya और RMS के लिए important information, videos, free videos, आपका क्रैश कोर्स और बहुत सारी वीडियोस हम यहाँ पर लेकर के आते रहते हैं, ठीक है। हमारा पूरा बस यही अब काम है कि बस आपको गाइड करें। यस, चलो तो इसी बात पे आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना वीडियो को, और फिर मिलूंगा आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।